अगर किसी और की बली चड़ा दी जाए तो भी जाया से इन मिलावट खोरों के जमीर जैसे निलाम हो गए हैं इस बाजार में शौक खरीदने के लिए आज हम इस वीडियो से खुलासा करने जा रहे हैं कि कैसे बनाये जा रहे हैं ये नकली अंडे भारत में नकली अंड़ा बनाने का कारोबार फलफूल रहा है यहां अंडे का दुरूनी पीला भाग याने की योक और उसका बाहरी सफेध हिस्सा याने की एग वाइट sodium alginite, alum, gelatin, खाने योग कैल्शियम से तयार किया जा रहा है इतना ही नहीं इसमें पानी और खाने के योग यो रंगों को मिला कर उसे हूब हूब असली अंडे की शक्ल दी जा रही है सबसे पहले हलके गर्म पानी याने कुनगुने पानी में परियाप्त मातरा में sodium alginite लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला कर अंडे के सफेध आकार की तरह तयार किया जाता है फिर यसे gelatin और benzoic acid alum वो अन्य दूसरे रसायनों के साथ मिला कर अंडे का सफेध हिस्सत तयार किया जा रहा है अंडे के पीले हिस्से को तयार करने के लिए सिर्फ पहले से तयार मिश्रण में खाने योग या पीले नीबू का रंग दे दिया जाता है इसके बाद तयार सफेध और पीले हिस्से को calcium chloride के साथ मिश्रित कर अंडे के आकार में ढाल दिया जाता है नकली अंडे के कारोबार का ये था असली सच देखने में असली और नकली अंडे लगभग एक जैसे ही दिखते हैं इनको सिर्फ देखकर इनके बीच का अंतर समझवाना इतना आसान नहीं इनके बीच का अंतर समझने के लिए इसको थोड़ा बारीकी से देखना पड़ेगा कैसे आईए बताते हैं इन 6 चीजों का ध्यान रखी आप अगर आपने इन 6 टिप्स को फॉलो किया तो आप पहचान लेंगे कि नकली अंड़ कौन सा है और असली अंड़ कौन सा है ध्यान से सुनियेगा नमबर एक नकली अंड़ की सबसे पहली पहचान होगी कि इसका छिलका थोड़ा सक्त होगा हाड होगा असली अंडे के तुलना में ये थोड़ा खुरदूरा भी होगा इसके अलावा छिलके के अंदर रबर नुमा कोटिंग भी होगी नकली अंडों की पहचान करने का एक आसान तरीका है उसकी चमक अगर आपको अंडे के छिलके उजले और अधिक चमकदार नजर आएं योख और सफेध हिस्सा बाहर निकलेगा यहां आपको एक और चीज देखने को मिलेगी वह यह कि नकली अंडे को फोड़ते ही उसे प्लेट में निकालकर देखने पर इसका योग कुछी सेकंड में पिखलकर सफेध हिस्से के साथ मिलना शुरू हो जाएगा वहीं असली अ इंडे को हिलाने पर आप इसके अंदर से साफ आवास आती सुन सकते हैं नमबर चाथ नकली अंडे के छिलके को जला कर देखें तो इसका प्लास्टिक कोटिंग जल जाएगा इसके जलने से बिलकुल प्लास्टिक के जलने की बदबू जैसी स्मेल आएगी और यह धीरे धी हो जाने की वज़ा से पानी में ढूब जाते हैं नमबर छे नकली अंडों को कई दिनों तक भी बाहर खुले में छोड़ दिया जाए तो भी इनमें ना तो मखिया बिन भिनाएंगी और ना ही चीटिया इनमें कोई इंट्रेस्ट लेंगी ना यह चीटिया आएंगी इंशे ग्रहाक एक जागरूग नागरिक के तोर पर यह जानते हुए कि इस जगा नकली अंडा मिल रहा है या आपके साथ कुछ घटा ऐसा और आपने दूसरों को सचेत नहीं किया इस चीज की रिपोर्ट नहीं की इन मिलावटी लोगों को शेह दी मातर यह सोचके कि छोड़ो न क्यों लड़ने जाएं उनसे हम किसी दूसरी दुकान से ही ले लेते हैं अगर आपने ऐसा सोचा तो याद रखना आप भी इन मिलावट खोरों के बराबर जिम्मेदार होंगे इस जुर्म के भारत में अंडों की बहुतायत में खपत होती है अपना शरीर बनाने वालों से लेकर छोटे नन्हें बच्चों और कमजोर मरीजों तक को डॉक्टर अंडे खाने की सलाह देते हैं ऐसे में अगर आपने जान बूझ कर इन मिलावट खोरों की रिपोर्ट नहीं की तो आप से बड़ा गुनागार कोई नहीं होगा दोस्तों जितना हो सके फर्ज निभाई अपना और इस वीडियो को भी भारत के हर कोने तक फैला दीचे धनिवाद